नमस्कार प्रिय दर्शकों, जब हम बहुत मेहनत करते हैं और एक उम्मीद होती है कि इस मेहनत का अब रिजल्ट आने ही वाला है, और उस समय में जब आपको वो रिजल्ट नहीं देखने को मिलते, एस्ट्रोलॉजी के आप कार्यक्रम देखते हो और जैसा बताया जाता है वैसा आपके जीवन में घटित नहीं होता, तो बहुत से लोगों के मन में यह प्रश्न आता है कि एस्ट्रोलॉजी कुछ नहीं होती। किंतु ऐसा नहीं है। ये ग्रहों की स्थिति हमारे जीवन में बहुत बड़ा रोल प्ले करती है और इसकी अनुभूति 11 फरवरी 2023 से पूरे 35 दिनों तक मिथुन राशि वाले जातक अवश्य रूप से देखते हुए पाए जाएंगे। 11 फरवरी को आपके भाग्य स्थान के स्वामी शनि महाराज अस्त होने जा रहे हैं, जिसे मिथुन राशि वाले जातकों के जीवन में क्या-क्या प्रभाव देखने को मिलेंगे जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, ये अक्षरे सत्य ना होते हुए दिखाई दे तो आप मुझे बताइएगा। और मैं पूर्ण विश्वास के साथ कह सकता हूं, इस कार्यक्रम को देखने के पश्चात आपके जीवन में जो आने वाले 35 दिन हैं, इसमें घटित अवस्थाएं आपको ज्योतिष पर विश्वास जरूर से दिला देगी। जब आपके भाग्येश शनि महाराज अस्त होंगे तो आप देखेंगे कहीं ना कहीं भाग्य का जो साथ निकलकर आना चाहिए वो अवस्था में आपको कमजोरी देखने को मिलेगी। भाग्य भरोसे आपको 35 दिनों तक, 11 फरवरी से 35 दिनों तक बिल्कुल भी नहीं बैठना है। यहां पिता के स्वास्थ्य में प्रभावित योग छोटा-मोटा बन सकता है या फिर पिता से अंडरस्टैंडिंग रिलेटेड इशू आपको देखने को मिल सकते हैं। तीसरी दृष्टि से अस्तगत अवस्था में जब शनि महाराज आपके एकादश भाव को देखेंगे, आपके लिए अनुभूति कीजिएगा कोई डिजायर बनी हुई है, अब पूर्ण ही होने वाली है, तो इन 35 दिनों में इसमें आपको डिले देखने को मिलेगा। घबराइए मत, ये ज्योतिष की सत्यता है और इसे जब आप अच्छे से समझ लेते हैं तो उसकी प्लानिंग बहुत अच्छे से कर सकते हैं। साथ ही मैं आपको ऐसे उपाय भी बताऊंगा जिनका पालन कर कर इन 35 दिनों में भी आप बहुत बड़े लाभ ले सकते हैं। आपकी कोई डिजायर्स, मनोकामना बनी हुई है, पूर्ण होने ही जा रही है, तो इसमें कहीं ना कहीं 11 फरवरी के पश्चात थोड़ा डिले देखने को मिलेगा। अगर आप व्यापार करते हैं तो जितनी अर्निंग हम डिजर्व करते हैं उनमें कुछ मात्रा में कमी देखने को मिल सकती है। यहां से सप्तम दृष्टि जब शनि महाराज की आपकी कुंडली में एकादश भाव पर आएगी, माफ कीजिएगा पराक्रम भाव पर आएगी, ये स्थिति आपसे मेहनत तो बहुत करवाने वाली है, किंतु मेहनत के रिजल्ट्स में कुछ मात्रा में कमी देखने को मिलेगी।
छोटे भाई बहनों से अंडरस्टैंडिंग रिलेटेड या छोटे भाई बहनों को लेकर आपके मन में एक छोटा मोटा टेंशन, तनाव देखने को मिले, इस प्रकार की स्थिति भी यहाँ आपके लिए एक्टिवेट होने जा रही है। व्यापारिक यात्राएं यदि आप इन 35 दिनों में करते हैं, 11 फरवरी से आने वाले 35 दिनों में यदि व्यापारिक यात्राएं करते हैं तो इसमें भी सफलता मिलने का योग आपको कमजोर अवस्था को दर्शाता है, वो डिलेगत अवस्था में चला जाए। तो ऐसे में प्रयास कीजिएगा कि व्यापारिक यात्राएं भी यदि आने वाले 35 दिनों के अंदर आप अगर बहुत विशेष है तो ही करें, अन्यथा कहीं ना कहीं व्यक्ति डीमोटिवेट इस अवस्था में हो जाता है कि हम बड़ी उत्साह के साथ गए कि यहाँ से व्यापार लेकर आएंगे और वो अवस्था जब हमारे हाथ में नहीं लगती है तो कहीं ना कहीं डीमोटिवेशन एक्टिवेट हो जाता है। दशम दृष्टि से शनि महाराज की आपके षष्ठम भाव पर दृष्टि जाएगी और इस स्थिति के आधार पर जॉब में आपको छोटा मोटा स्ट्रेस देखने को मिल सकता है। बॉस कलीग आपको लेग पुलिंग करते हुए पाए जाएं या फिर मेहनत आप कर रहे हैं, एप्रिसिएशंस किसी और के साझे जा रहे हैं, ऐसे योग देखने को मिल सकते हैं, किंतु घबराइएगा मत, ये मात्र 35 दिनों की गतिविधि है। कोई प्रमोशन इस ड्यूरेशन में यदि आपका बना हुआ है उसमें डिले देखने को मिल रहा है। प्रमोशन की स्थिति लास्ट फाइल आपकी पहुंच ही चुकी है और फिर उसके अंदर किसी प्रकार का रुकावट आ गई है, इस प्रकार की अवस्थाएं यहाँ शनि के अस्त होने से आपके जीवन में होगी और यही स्थिति है जिससे आप अनुभूति कर सकते हैं कि ग्रह आपके जीवन में कार्य करते हैं कि नहीं। क्या होता है कि एकदम से कोई व्यक्ति बहुत तेजी से बूस्टअप ले लेता है और ऐसा क्या होता है कि एकदम से अच्छी खासी चलती हुई अवस्थाओं के अंदर रुकावटें आ जाती है। ये ग्रहों का खेल है। आपको छोटा मोटा स्वास्थ्य रूपी योग में ध्यान रखने की आवश्यकता रहेगी, अन्यथा मौसमी बीमारियां आपको प्रभावित कर सकती है। इन 35 दिनों में आप यदि कोई कर्ज, लोन, फाइनेंस कुछ कर कराना चाह रहे हैं तो आपको टालना चाहिए। इन 35 दिनों में आपको 11 फरवरी से आने वाले 35 दिनों के अंदर कोई कर्ज, लोन इस प्रकार की स्थितियों में आपको लिप्त नहीं होना चाहिए। और अगर आपने पहले से ही कर्ज लोन ले रखा है तो इसका भी कहीं ना कहीं छोटा मोटा तनाव आपको देखने को मिल सकता है। इस ड्यूरेशन में आपके साथ में ही कार्य करने वाले कहीं ना कहीं शत्रुवत व्यवहार, गुप्त शत्रुओं की स्थिति का उजागर योग आपके लिए एक्टिवेट हो जाता है। शनि महाराज आपके अष्टमेश भी हैं, ये कार्यों में रुकावटें भी डालेंगे, छोटा छोटा तनाव भी देते हैं, टेंशन डिप्रेशन की स्थिति का योग भी छोटी मोटी अवस्था के अंदर बनकर आ जाता है। इन सब स्थितियों की 35 दिनों की जो अवधि है इससे कैसे उभरा जाएगा अब वो जानिए।
यहां आपके कर्मेश देवगुरु बृहस्पति की स्थिति बहुत अच्छी बनी हुई है। तो सबसे पहले आप ऐसा समझिए कि आप जीवन में आगे बढ़ना चाह रहे हो, किंतु यदि कोई पैर पकड़कर खड़ा हो गया तो हम आगे नहीं बढ़ सकते। तो सबसे पहली आवश्यकता है जो पैर पकड़कर खड़ा है उससे पैर छुटाया जाए, और पैर छूटने के बाद नेक्स्ट स्टेप आता है जी अब जीवन में आगे बढ़ना है, और आगे बढ़ने के लिए चाहिए होती है आपको एनर्जी, और वो एनर्जी इस कुंडली के अंदर आपको क्रिएट कर कर देंगे आपकी कुंडली के सप्तमेश और कर्मेश। देवगुरु बृहस्पति की आराधना करना, चलते फिरते ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः का जाप करना बहुत अच्छा है। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ अगर करना संभवत ना भी रहे तो सुनिए जरूर से, इसका बड़ा अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। हाँ, एक बात और समझिए, बहुत रोचक तथ्य है, अच्छे से समझने का प्रयास कीजिएगा। यहाँ बिल्कुल विपरीत अवस्था है। मिथुन राशि वाले व्यक्तियों के लिए जिन लोगों की कुंडली में शनि महाराज का प्लेसमेंट अच्छा है, जैसे लग्न से छठवें घर में नहीं बैठे हैं, आठवें घर में नहीं बैठे हैं, बारहवें घर में नहीं बैठे हैं और जहां एक नंबर लिखा हुआ है, इन स्थानों पर यदि शनि महाराज नहीं स्थित हैं तो ये चीजें रुकावट स्वरूप के अंदर आपके लिए 11 फरवरी से 35 दिनों के अंदर देखने को मिलेगी। किंतु वहीं दूसरी तरफ जिनकी कुंडली में शनि महाराज नीच के होकर बैठे हैं, लग्न से छठवें, आठवें, बारहवें घर में जाकर विराजित हुए हैं, इन लोगों के लिए यही 35 दिन बहुत बड़ी राहत देने जा रहे हैं। क्योंकि जिन लोगों के लिए हर ग्रह हर व्यक्ति के लिए अच्छा फल नहीं देता है, कई लोगों को शनि महाराज के अस्त होने पर मिथुन राशि वाले व्यक्तियों को बहुत रिलीफ भी मिल जाएगा, तो कई लोगों को अच्छी खासी अवस्था चलते हुए एकदम से ठहराव आ जाएगा। ये जो उपाय मैंने आपको बताया है विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ और देवगुरु बृहस्पति को मजबूत करने का, ये तो आपको करना ही करना चाहिए। साथ ही दोनों लोगों को, जिन लोगों की कुंडली में शनि महाराज अच्छे भाव में बने हुए हैं या नहीं बने हुए हैं, इनको शनि आराधना अवश्य करनी चाहिए। ओम शन शनश्चराय नमः, इस मंत्र का जाप करना बेहद अच्छे लाभ देगा। शनि चालीसा का पाठ करें या सुने, दोनों में से जो भी संभवत स्थिति बनती है इसे आप फॉलो कीजिए। जहां शनि महाराज अगर अच्छे भाव में बने हुए हैं तो इनका आशीर्वाद कुछ मात्रा में ही सही, अस्त होने के बाद ग्रह प्रॉपर सिस्टम में रिजल्ट नहीं दे पाता है, तो कुछ मात्रा में ही सही, किंतु आपके लिए बेहद अच्छी अवस्था का योग यहां पर एक्टिवेट होता हुआ दिखाई देगा। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको पसंद आएगी। कल फिर से एक नई जानकारी लेकर आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।